सौ वर्षों बाद बना चतुर्ग्रही योग 18 अगस्त से चार राशि वालों की भरेगी तिजोरी। मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी Nav Gyan Jyotish चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। मित्रों, सूर्य नीच के होंगे और उधर मंगल के ठीक साथ में होंगे, बुध देवता भी साथ में रहेंगे और केतु का भी साथ रहेगा, तो चतुर्ग्रही योग ये बन गया। और दूसरी चीज, गुरुदेव बृहस्पति की दृष्टि रहेगी, उधर शुक्र और शनि ठीक आमने सामने रहेंगे, यानी कि सारे ग्रह एक दूसरे के आमने सामने रहेंगे, जिसके प्रभाव से कहीं न कहीं प्रत्येक राशि वालों को किसी न किसी मामले में उठा पटक देखने को मिलेगी। कल मैंने छह राशियों की जानकारी दी थी कि सूर्य नीच के होंगे तो छह राशि वालों की परेशानी बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। आज मैं उन राशियों की जानकारी दूंगा जिन राशि वालों के ऊपर इस युति का, इस चतुर्ग्रही योग का जबरदस्त तरीके से प्रभाव फायदेमंद भी साबित होगा, क्योंकि ग्रह हमेशा सब कुछ नहीं लेता है, कुछ लेता है तो कुछ ना कुछ देता भी है। ये वैसे तो भाग्यशाली राशियां हैं पांच, लेकिन मैंने चार लिख दिया है गलती से। तो शुरू करते हैं। सबसे पहली भाग्यशाली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वाले जो हैं या वृषभ लग्न वाले जो हैं महाभाग्यशाली रहेंगे इस विषय में कि सूर्य, मंगल, बुध तीन ग्रहों की युति आपके छठे भाव में बनने जा रही है और छठे भाव में सूर्य, मंगल, बुध के और के माफ करिएगा, सूर्य, मंगल और केतु तीनों ग्रह बलवान हो जाते हैं। यहाँ पर जब ये बैठेंगे तो आपको विशेष रूप से आर्थिक लाभ कराने वाला काम करने वाले हैं, क्योंकि आपके कुंडली में लग्नेश सूर्य के घर में है और सूर्य आपके लग्नेश के घर में है, यानी कि नीच भंग कर रहे हैं शुक्र देवता, और उधर ठीक शनि शुक्र पर प्रभाव डाल रहे हैं। इसका मतलब ये रहा कि आपको आज अगर आर्थिक दृष्टिकोण से देखें तो ज़बरदस्त तरीके से लाभ दिलाने वाली यह चतुर्ग्रही योग रहने वाला है। तो भैया आप तो महाभाग्यशाली हो, आपके पास पैसा निश्चित तौर पे आएगा और साथ ही साथ अगर वाद विवाद कोर्ट कचहरी में फंसे हो तो उससे भी इस पीरियड में आप बाहर आ सकते हो, ऐसे योग दिखाई पड़ रहे हैं। दूसरी जो महाभाग्यशाली राशि है वह राशि है सिंह।
सिंह राशि में सूर्य लग्नेश होकर के नीच होंगे तो कहीं ना कहीं कुछ मामलों में तो गड़बड़ जरूर होगा। नीच होंगे तो जाहिर सी बात है कि मानसिक अशांति आपको देखने को मिलेगी। लेकिन तीसरे भाव में सूर्य नीच के होंगे, मंगल साथ में बैठे हैं, केतु रहेंगे और बुध भी बैठे हैं आपके धनेश, यानी कि भाग्येश की, लग्नेश की, धनेश की युति आपके तीसरे घर में बनने जा रही है। तो आपके लिए अगर मानसिक अशांति हटा दें तो पैसे के विषय में यह आपको मालामाल करने आ रही है युति, क्योंकि अगर आर्थिक रूप से देखें तो सबसे ज़्यादा अगर धन किसी को मिलता हुआ इस पीरियड में दिखाई पड़ रहा है तो वह राशि है सिंह। सिंह राशि वालों पर विशेष कृपा होने वाली है इन ग्रहों की, क्योंकि इन चतुर्ग्रही योग पर गुरुदेव बृहस्पति की भी दृष्टि है और जब गुरु की दृष्टि है तो यह युति और भी ज़्यादा प्रभावशाली रहेगी। और ऊपर से शुक्र आपके लग्न में बैठ कर के नीच भंग बना रहे हैं, तो इसका मतलब ये रहा कि भाग्य, लग्न, धन सब आप पर इस पीरियड में मेहरबान रहेगा। इस अवधि में आप सूर्य देवता के थोड़ा सा भी यदि मंत्रों का जप कर लेते हो तो आप इसका ज़बरदस्त तरीके से और भी ज़्यादा फायदा उठा पाओगे। यह युति आपको मालामाल करने आ रही है, कह सकते हो कि आपकी तिजोरी भरने वाली है। अगली राशि जो दिखाई पड़ रही है क्रम में, वह राशि दिखाई पड़ रही है धनु। धनु राशि में और धनु लग्न वालों की कुंडली में यह चतुर्ग्रही योग जो है वो बनेगा ग्यारहवें भाव में। ग्यारहवें भाव में यह युति बनेगी सूर्य, मंगल, केतु की और बुध की, और साथ ही साथ ग्यारहवें का मालिक अपने स्थान से ग्यारहवें बैठा है, यानी कि शुक्र बैठे हैं भाग्य भाव में। तो भैया पैसे के दृष्टिकोण से यदि देखें तो दूसरे नंबर की जो महाभाग्यशाली राशि दिखाई पड़ रही है वह दिखाई पड़ रही है धनु। धनु राशि वालों को भी जबरदस्त तरीके से फायदा मिलते हुए इस अवधि में दिखाई पड़ेगा। ये जो पंद्रह बीस दिन का समय है आपके लिए गोल्डन पीरियड रहेगा। विदेशों से पैसा मिलना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से पैसा मिलना, यात्राओं से पैसा मिलना, भाग्य से पैसा मिलना, यानी कि पैसे के लिए चारों तरफ से शेयर सट्टे से पैसा मिलना, चारों तरफ से पैसा मिलता हुआ दिखाई आपके लिए पड़ रहा है। तो भैया आपकी भी तिजोरी भरने वाली है, तो आप भी महाभाग्यशाली राशि में से एक राशि दिखाई पड़ रहे हो। इसका फायदा और भी ज़्यादा लेने के लिए गुरुदेव बृहस्पति के मंत्रों का इस अवधि में एक माला सुबह एक माला शाम को जप करना आपके लिए सर्वोत्तम उपाय रहने वाला है।
इसके बाद अगली राशि की यदि बात करें तो वह राशि दिखाई पड़ रही है तुला। तुला राशि के स्वास्थ्य के अगर दृष्टिकोण से देखें तो यह जो चतुर्ग्रही योग है ये बड़ा गड़बड़ रहने वाला है, क्योंकि आपके तो भैया लग्न पे यह युति बनेगी, तो कहीं ना कहीं मानसिक अशांति, मैंने कल के वीडियो में बताया भी था, बुखार वगैरह इस तरीके की समस्या भी उत्पन्न होते हुए दिखाई पड़ेगी। लेकिन अगर पैसे के दृष्टिकोण से देखें, धन के दृष्टिकोण से देखें तो लगभग अट्ठारह दिन का जो समय रहेगा आपके, माफ़ करिएगा, पंद्रह दिन का जो समय रहेगा वो आपके लिए गोल्डन पीरियड रहने वाला है, क्योंकि लग्नेश स्वयं बैठा है इच्छा पूर्ति के भाव पे, आमदनी के भाव पे। और दूसरी चीज़, लग्नेश और सूर्य का परिवर्तन योग बना हुआ है, गुरु की दृष्टि भी आपके लग्न पे है और शुक्र शनि ठीक आमने सामने है। तो आपके लिए अगर धन के दृष्टिकोण से देखें तो भैया यह युति बड़ा कमाल की रहने वाली है, लेकिन स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा और शुक्र देवता के मंत्रों का अधिक से अधिक जप करने का प्रयत्न करिएगा ताकि स्वास्थ्य आपका डामाडोल ना हो और इस चतुर्ग्रही योग का आप पूरा पूरा फायदा उठा सको, आप आर्थिक लाभ कर सको। इसके बाद अगली राशि की यदि बात करें, अंतिम राशि की, तो वह राशि दिखाई पड़ रही है कुंभ राशि। कुंभ राशि में जो यह युति है वह बनने जा रही है आपके भाग्य भाव में। भाग्य भाव में सूर्य, बुध, मंगल और केतु बैठेंगे और उधर जो शुक्र का जो गोचर रहेगा इस अवधि में रहेगा आपके सप्तम भाव में। सप्तम भाव में रहेगा, यानी कि शुक्र केंद्र में है और सूर्य भाग्य भाव में है, तो यहाँ पर भी आपकी कुंडली में ज़बरदस्त फायदेमंद स्थितियाँ बनते हुए दिखाई पड़ेंगी। आर्थिक दृष्टिकोण से अगर देखें तो बहुत अच्छा समय आपके लिए यहाँ से शुरू होने वाला है और 30 अक्टूबर के बाद से तो और भी अच्छा समय शुरू हो जाएगा जब राहु केतु परिवर्तन करेंगे। उधर शनि शुक्र आमने सामने हैं, तो कुंभ लग्न और कुंभ राशि वालों के लिए भी स्थिति बहुत बढ़िया बनी हुई है। और भी ज़्यादा फ़ायदा लेने के लिए आपको चाहिए कि शनिवार शनिवार शनि मंदिर में दीपक जलाते रहें ताकि इस युति का ज़बरदस्त तरीके से प्रॉफिटेबल रिजल्ट आपको मिल सके। कल मिलेंगे। वीडियो को लाइक करिएगा, शनि जय शनिदेव कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए। नमस्कार।